मुरादाबात के थाना सिविल लाइन शेतर के अगवानपुर में एक दस साल की नावालिक लड़की के घर से अपरहन करने के मामले में पीडित नावालिक यूवती के परीजनों ने अभी तक आरोपियों पर किसी भी प्रकार की कानूनी कारवाही ना होने से गंबीता से लेत रही है और अभी तक आरोपियों पर कोई कानूनी कारवाही नहीं होई है परीजनों का ये भी कहना है कि इस मामले को पुलिस हलके में ले रही है और अपरहन की जगे छेड़-छाड का मुकदमा लिखना चाहती है वहीं परीजनों का आरोप है कि आरोपी विक्की दानिश उस्मान को इस गटना का अंजाम देने के पीछे चुनावी रंजिश है मेरी जड़के को जबाश्ती सुदूराद है को अधर मेटाउस का अधर अलक्षन का हमने बोट डाल दे किसी और को और इन दोगों में हम पर जबाब बनाया था हम मीमाने हमें अलक्षन किसी और लगा लिया हूँ जब लड़के किटनाब हुए तो सुपर दाय नहीं लगा रिया है जब लड़के किसी के साथ बात सकती है जब लड़के करें अफ़ाइस घंटे के बोड़के किसी और अब आप क्या चाते हैं कि लड़के कि ले गए हैं और जोड़के ले लेगा रहें जब लड़के लेगे हैं वीट्ट्टें कि जल्पकार भी कि लड़के का नाम लुट्ट्ट्टि और चार लड़के होगे बाद का नाम नहीं है पर सिखल परचान लंगे परचान लंगे आप जो मट्टे का दिले का दिले का था वो क्यों लेका थाई घ्रदी के लड़की तरह का ये वालत का नहीं फुर्द के भारा रहें मुरादाबाद से आलम वार्शी की रिपोर्ट